हम आप सभी के साथ शेयर करने जा रहे हैं कच्चे मसाले से बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सा आलू का कचौरी। वैसे तो फ्रेंड्स आपने आलू का कचौरी बहुत बार खाए होंगे, लेकिन एक बार यकीन मानिए इस तरह से आलू का कचौरी बना कर देखिए, इतना ये टेस्टी लगता है कि आप हर बार इस तरह से बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इस रेसिपी को शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कप गेहूँ का आटा और इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है। आप चाहे तो इसमें मोयन के लिए तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ तेल नहीं डाला है। नमक को अच्छे से आटे में मिला दिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मैं डालते जाऊँगी और अच्छे से आटे में मिलाते जाऊँगी। एक बार में पानी नहीं डालिएगा, नहीं तो आटा है जो गीला हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और इस तरह से मिलाते जाइएगा। तो यहाँ पर बिल्कुल ही नरम आटा को रखना है, ज़्यादा हार्ड नहीं रखना है। तो ये देखिए आटा को मैंने गूँथ दिया है और इसे भी साइड में मैं रख देती हूँ। मैंने बॉयल आलू लिया है, उसे अच्छे से मसल लिया है। इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच भुना हुआ मसाला। तो ये फ्रेंड्स मैंने वीडियो में डाल रखा है, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं, नहीं तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं। मैं फिर से इसका रेसिपी डाल दूँगी। थोड़ा सा मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाला है, इससे फ्लेवर है जो बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच डाला है भुना हुआ जीरा का पाउडर। थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला डाला है चटपटा फ्लेवर के लिए। स्वाद अनुसार नमक डाला है। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। थोड़ा सा मैंने अजवाइन डाला है। अजवाइन से जो फ्लेवर है इसमें बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे हटा भी सकते हैं, लेकिन यकीन माने फ्रेंड्स एक बार अजवाइन आप इस तरह से डाल के देखिएगा। यहाँ पर अदरक, लहसुन, हरा मिर्च का पेस्ट मैंने डाला है, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और इन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर आलू का मिश्रण है जो बिल्कुल ही रेडी हो गया है। ये देखिए, तो इसे भी मैं साइड में रख देती हूँ। और यहाँ पर मैंने रोटी जो बेलते हैं उससे थोड़ा सा मैंने छोटा सा लोई बनाया है। सूखा यहाँ पर आटा लगा लिया है और इसे इस तरह से दाब दिया है। और इसे हल्के बेलन से बेल देती हूँ। तो इसे ज़्यादा नहीं बेलना, बस इतना ही बेलना है। अब मैं इसमें आलू का मिश्रण जो मैंने बनाया है वो मैं इसमें डाल देती हूँ। इस तरह से बेल कर अगर फ्रेंड्स आप आलू का मिश्रण डालिएगा तो पूरी है जो बिल्कुल भी फटता नहीं है। इस तरह से घुमाते हुए फोल्ड कर लेना है और एक्स्ट्रा आटा को आप इस तरह से चिपका लें और इसे इस तरह से गोल बना के हल्के हाथे से दाब दे। तो यहाँ पर सूखा आटा लगा लिया है, ऐसे हल्का हाथों से इस तरह से दाब देंगे और हल्के बेलन से इसे बेलना है। ज़्यादा आप इस पर प्रेशर मत दीजिएगा, नहीं तो इसका जो मसाला है वो बाहर निकल जाएगा। तो बस हल्का हल्का बेलन से इस तरह से इसे बेल लेना है। ये देखिए, तो ये बिल्कुल ही रेडी हो गया, बस इतना ही इसे बेलना है। तो इसे मैं अभी रख देती हूँ और इसी तरह से सारा मैं पूरी है जो रेडी कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारे पूरी को रेडी कर लिया है बेल कर और यहाँ पर तेल जो गर्म हो गया है तो एक करके तेल के अंदर पूरी को डाल देती हूँ और इसे मीडियम गैस पर ही फ्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो इसे इस तरह से छलनी से घुमाते हुए उलट पलट कर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक तल लूँगी। तो दोनों साइड ये अच्छे से ब्राउन कलर का हो गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसी तरह से सारा पूरी है जो मैं बेल कर रेडी कर लेती हूँ। यहाँ पर सारा पूरी मैं बेल कर रेडी कर ली हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इस पूरी को एक बार इस तरह से बना कर देखिए, खाने में इतना आपको लाजवाब लगेगा कि हर बार आप इस तरह से बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। के बाद ये देखिए फ्रेंड्स, इसका अंदर का आपका लुक्स कितना ज़्यादा मतलब दिखने में अच्छा लग रहा है, खाने में भी उतना ही ये स्वादिष्ट लगेगा, यकीन मानिए फ्रेंड्स। और इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से घर पर ज़रूर से ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।